नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त आपका होस्ट आर के और आप देख रहे हैं RK TRADING। दोस्तों आज तारीख है 5 मई 2020, समय नौ बज के पाँच मिनट चौवन सेकेंड हो रहे हैं। प्री ओपन का सेशन चल रहा है। निफ्टी 130 पॉइंट पॉजिटिव दिखा रहा है, यानी कल जो साढ़े पाँच सौ पॉइंट की गिरावट आई थी उसको थोड़ा सा बाउंस बैक कर रहा है। रिकवर तो नहीं बोलूँगा, बाउंस बैक बोल सकता हूँ, क्योंकि उतनी बड़ी गिरावट आई है तो वहाँ से बाउंस करना लाजमी है, है ना। इतनी बड़ी गिरावट आई तो थोड़ा तो बाउंस बैक बनता है, तो वही बाउंस बैक करने की कोशिश कर रहा है। अपना कल का अगर इसका हाई देखे यस्टरडे का तो 9550 के आसपास का है। जब तक उसके ऊपर ये नहीं निकलेगा तब तक ये उसी जोन में रहेगा, इस कैंडल के शेडो में हो सकता है यह ट्रेड करता रहे दिन भर। गैप अप ओपन होने के बाद एक रेंज में फंस जाए, ऐसा भी हो सकता है, तो इसको देखेंगे। और करेंसी का ट्रेड फिर आज रहेगा आज हमारा, और लाइव सेशन में भी ज्वाइनिंग होगा लोगों का, तो मिलेंगे आप लोगों से, फिर मैं लाइव सेशन में मिलूंगा। करेंसी का ट्रेड का एक्सेल सीट अब मैं आप लोगों को दिखा दूं। 5000 के कैपिटल से 24 तारीख से स्टार्ट किया था और कुल मिला के 6 दिन ट्रेड हुआ है, जिसमें एक दिन ट्रिगर नहीं हुआ, तो टोटल 5 दिन ट्रेड हुआ और पाँचों दिन प्रॉफिट में ही मैं रहा। नौ लॉट के साथ मैंने ट्रेड किया है। तो 5000 के कैपिटल के साथ 3372 का प्रॉफिट आप देख रहे हैं, लेकिन ये 3372 नहीं होगा, इसमें ब्रोकरेज माइनस होगा। मैं लास्ट में ब्रोकरेज माइनस कर देता हूँ, जैसा कि आपको पता है पूरा जब एक्सेल बन जाता है तो उसमें मैं ओवरऑल ब्रोकरेज माइनस करके चलता हूँ। तो अभी जो ओवरऑल आप देख रहे हैं 8300 का प्रॉफिट है, लगभग लगभग 67% का मैंने प्रॉफिट गेन किया। ये बड़ी बात है 5000 के कैपिटल पे। तो चलिए देखते हैं आज का क्या रिजल्ट आता है। आज जब ट्रेड करूंगा करेंसी में फिर लाइव सेशन में तो आप लोगों को भी अपडेट करूंगा। तब तक के लिए दोस्तों अभी रिकॉर्डिंग पॉज करता हूं। नमस्कार नमस्कार, स्क्रीन और साउंड क्लियर है?
Okay sir, thank you. जहां से ओपन हुआ है वहीं से गिरना भी स्टार्ट हो गया है मार्केट, बढ़िया बात है। वेट करते हैं थोड़ा, देख लेते हैं थोड़ा कहाँ कहाँ क्या क्या हो रहा है। अगर जिस स्टॉक को लेना हो आप लोगों को चाहें तो पूछ सकते हैं। इप्का बाय साइड में है आपके लिए, इप्का बाय साइड है, वाह देख लेता हूँ सर इप्का, इप्का लैब। लेकिन अभी तो मार्केट ओपन ही हुआ है, थोड़ा सा सस्टेन करिए, वेट करिए थोड़ा। और यूबीएल को सेल करना है, हाँ यूबीएल थोड़ा सेल साइड हो सकता है, और अगर इप्का को बाय करना होगा तो अभी थोड़ा सा रुक जाइए। यूबीएल सेल साइड जा सकता है, पॉसिबिलिटी तो है। कल काफ़ी है उसमें आया था, आज उसमें प्रॉफिट बुकिंग, इसका तो खाली विक्स बनाया जा रहा है, निफ्टी क्या कर रहा है। रिफ्रेश करता हूँ। यूबीएल 969 के नीचे यूबीएल को सेल कर सकते हैं। एसीसी को 1150 के ऊपर बाय कर सकते हैं। अगर 1150 के ऊपर एसीसी निकलता है तो अच्छी बाइंग आ सकती है उसमें। <clears throat> एसीसी हाँ 1150 को ब्रेक कर रहा है, कर गया, ब्रेक कर गया।
इक्यावन हो गया, बावन हो गया, बावन का हाई लगा दिया, बावन पचहत्तर का, बावन नब्बे का हाई लग गया। छप्पन के पास पहला टारगेट होगा एसीसी का, ग्यारह सौ छप्पन के पास। चौवन हो गया, पचपन हो गया। फर्स्ट टारगेट बुक, बुक करिए, पूरा प्रॉफिट बुक करिए, एसीसी में बुक करिए। फर्स्ट टारगेट डन हो गया। <clears throat> चलिए एसीसी का पहला टारगेट डन। दूसरा टारगेट बासठ का होगा एसीसी का, दूसरा टारगेट बासठ का होगा, लेकिन पहला टारगेट पे अपना कुछ क्वांटिटी आप निकालिए, उसको बाहर करिए। <clears throat> इप्का को बाय करना होगा आपको तो पैंतीस के ऊपर, छत्तीस के ऊपर बाय करिएगा, और नौ सौ उनहत्तर के नीचे सेल करिएगा। नाइन सिक्सटी नाइन के नीचे यूबीएल को सेल करना है। प्रॉफिट बुक किया इसमें आप लोगों ने, कर लिया ना? चलिए बढ़िया है सर, अपना काम इसमें एक काम तो हो गया। <coughs> अच्छा, लुपिन को सेल कर सकते हैं आठ सौ अड़तालीस के नीचे, लुपिन को सेल कर सकते हैं आठ सौ अड़तालीस के नीचे, सैतालीस के नीचे भी चल सकता है, कोई दिक्कत नहीं है। लुपिन को आवाज क्लियर जा रही है, स्क्रीन विजिबल है ना? एक बार लिख दीजिए फिर से। इसका टारगेट संतावन का हो गया, छप्पन का था पहला टारगेट तो हो ही गया। लुपिन पे नजर रखिए, आठ सौ बावन के नीचे सेल कर सकते हैं। लीजिए सीधा हाई लगा, सीधा सैतालीस अड़तालीस लगा दिया, सीधा अड़तालीस का लो लगा दिया।
अड़तालीस का लो लगाया, सैतालीस के नीचे सेल करना है। ओके सर, प्रॉफिट बुक हो गया इसमें, ठीक है, आवाज भी क्लियर है, सब ठीक है। आठ सौ सैतालीस के नीचे सेल करिएगा इसको, अड़तालीस भी कर सकते हैं लेकिन अड़तालीस ब्रेक नहीं किया है। पच्चीस ग्रासिम को बाय करना है, ओके चेक कर लेते हैं आरूप साहब, ग्रासिम को आप बाय करना चाहते हैं। कौन आ गए? कस्तूरी साहब। ग्रासिम को बिल्कुल कर सकते हैं, लेकिन अब थोड़ा सा सस्टेन करने दीजिए ग्रासिम को, एक मिनट। ग्रासिम को बाय करेंगे ना चार सौ अट्ठासी के ऊपर, ग्रासिम को चार सौ अट्ठासी के ऊपर बाय करना है, ठीक है। चार सौ अट्ठासी, चार सौ अट्ठासी के ऊपर बाय करिएगा ग्रासिम को, उसके पहले नहीं करिएगा, हाथ मत लगेगा उसके पहले। चलिए एक सौ बाईस पॉइंट पॉजिटिव, ओके। ग्रासिम एसीसी का हो गया है। लुपिन को आठ सौ सैतालीस के नीचे सेल करना है, आठ सौ अड़तालीस भी कर सकते हैं, कोई टेंशन नहीं है, लेकिन सैतालीस ज्यादा सेफ रहेगा। अच्छा यूबीएल सेल कर दिया, नौ सौ उनहत्तर के नीचे कहा था यूबीएल को ना मनप्रीत जी, यूबीएल नाइन सिक्सटी नाइन के नीचे सेल था ना, कर दिया, नाइन सिक्सटी टू हो गया, लीजिए प्रॉफिट बुक करिए, प्रॉफिट बुक करिए। अब यहीं पर से बाउंस भी कर सकता है। मनप्रीत जी जहां कहीं भी हो कृपया सुन लें।
अच्छा, और कह रहे ऑर्डर ही नहीं मिला। लीजिए आठ नौ सौ छियालीस हो गया। मनप्रीत जी खो, खो गए आप। देखिए कितना जबरदस्त मूवमेंट था, नौ सौ उनहत्तर के नीचे कहा था तो जबरदस्त, माइंड ब्लोइंग हो गया सर, माइंड ब्लोइंग हो गया। हाँ चलिए कोई बात नहीं, अब नहीं मिला तो नहीं मिला, जाने दीजिए, नहीं मिला तो क्या टेंशन। लगाया था ब्रै-, ब्रैकेट में लगाया था, ओके ठीक है। लुपिन पे नजर रखिएगा, ग्रासिम पे भी नजर रखना है। यूबीएल का काम तो हो गया, यूबीएल से तो अब हम लोगों को कोई लेना देना नहीं, उसका टारगेट डन हो चुका है यूबीएल का। करेंसी में आज मेरा व्यू सेल साइड का है और ये मैं सेल साइड ऑर्डर प्लेस करूंगा। पहले मैंने छह लॉट का सेल लगाया है करेंसी में, और अब उसके बाद फिर मैं तीन लॉट का सेल लगाऊंगा। छः और तीन नौ लॉट हो जाएंगे। ये मैंने ब्रैकेट ऑर्डर में डाल दिया है। भाई कि इनका गोविंद सर की इमेज बहुत, गोविंद सर बहुत स्मार्ट हैं, इमेज आ रही है। वाह गोविंद सर, गोविंद सर बहुत स्मार्ट लग रहे हैं, क्या बात है सर। चलिए तो ये मैंने लगा लिया ऑर्डर छह और तीन लॉट का, ठीक है। ऑर्डर लगा लिया, आप लोगों ने भी लगा लिया ना। मैं सेल साइड रहूंगा, ऑर्डर ट्रिगर हुआ तो ठीक, नहीं ट्रिगर हुआ तो नहीं हुआ। क्लियर, कोई दिक्कत? चलिए अब अपना दूसरा काम करिए, अब अपना काम करिए, दूसरा स्टॉक्स वगैरह देखा जाए ना। ये तो छूट गया आपका ग्रास, ये यूबीएल तो छूट गया, आपने ले नहीं पाए ऑर्डर, जबकि पहले बता दिया था। लुपिन 848 के नीचे जाए तभी सेल करिएगा, उसके पहले नहीं। टाइटन 886 के नीचे सेल करना है, अभी 888 चल रहा है फिलहाल।
Please tell me USD and INR level sir. Sir मैं दिखा देता हूँ, मैंने तो आपके सामने दिखाया ना सर, कमाल है अनीस साहब, ऐसे करते हैं। इस लेवल पे सेल कर रहा हूं ना मैं, ऑर्डर लगे हुए ना आपके सामने। कोई बात नहीं सर, कोई बात नहीं गोविंद साहब, वो तो ऐसे ही बोला, कोई बात कोई बात नहीं गोविंद साहब। चलिए टाइटन, टाइटन 886 के नीचे था, नजर नजर रखिए टाइटन, तो ऑर्डर ट्रिगर हो चुका है टाइटन में, आठ सौ चौरासी, तिरासी, देखिए कितने का लो लगा दिया, आठ सौ तिरासी हो चुका है टाइटन, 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 ठीक है। अगर आप लोगों को प्रॉफिट बनाना होता तो आप लोगों ने ये एसीसी में ही बना लेते, इतना जबरदस्त मूवमेंट गया, यूबीएल दिया मैंने, इतना जबरदस्त मूवमेंट गया। अब एक टाइटन है, चलिए 4 पॉइंट तो आ गए यहाँ पर ऐसे ही टाइटन। ग्रासिम के लेवल चेंज हो सकते हैं, याद रखिए। ग्रासिम अब 485 के ऊपर या 84 के ऊपर भी आप बाय कर सकते हैं। ग्रासिम के लेवल चेंज हो सकते हैं, आप 484 से 485 के बीच भी बाय कर सकते हैं, ठीक है। जो ग्रासिम का लेवल दिया है वो लेवल चेंज हो सकता है, एडिट हो सकता है। मैं एडिट कर देता हूं, टेलीग्राम पे भी एडिट कर देता हूं, 485 के ऊपर भी आप बाय कर सकते हैं। बात समझ में आ रही है? <clears throat> ओके सर। चलिए 881 प्रॉफिट बुक करिए, प्रॉफिट बुक करिए टाइटन में, कम ऑन कम ऑन, जल्दी जल्दी प्रॉफिट बुक करिए। तुम्हारे उधर हम्म, ले जाओ माउस। 485 भी कर लीजिए, राउंड फिगर कर लीजिए, डायरेक्ट 485 कर लीजिए, 50 पैसे के लिए उसको बकस दीजिए, क्या दिक्कत है।
ऐसे ठीक है, आपने चार सौ चौरासी पचास दिया, कोई बात नहीं, कोई दिक्कत नहीं है। प्रॉफिट हो गया टाइटन में ना बुक, चलिए बढ़िया। अब कोई दूसरा मछली खोजता हूँ, ठहरिए। दो मछली तो फंस गए, एसीसी फंस गया, टाइटन फंस गया, यूबीएल फंस गया ना, आ, तीनों में आ गया हम लोगों का माल। एक और मछली को फंसाता हूँ, फिर देखता हूँ इसका लीवर। चलो एक और कोई मछली दिख जाए तो फिर पकड़ लूं। हाँ एक आध मछली तो नजर पे आ रहा है। ऐसा ट्रांसफिन, ऐसा ट्रांसफिन का एक स्टॉक्स है। क्या है sir? USDNR place sell order. हाँ ठीक है, बिल्कुल ठीक किया है अनीस साहब, टेंशन नहीं लेना अनीस साहब, बिल्कुल ठीक है। पीसीएल, चलिए वेट करते हैं हम लोग। तीन सौ अंठावन या उनसठ के ऊपर निकले तो फिर जाएगा तीन सौ बासठ तक। चलिए चला गया, छोड़ दीजिए, छोड़ दीजिए, अब आप नहीं ले पाइएगा, छोड़ दिए, भाग गया, भाग गया, भाग गया, भाग गया, बोलते बोलते तो चला गया सर, ओ चला गया पाँच सौ, छोड़ दीजिए, अब मत करिएगा। तीन सौ अंठावन के ऊपर बोला तो ये सीधे तीन सौ उनसठ पचास चला गया। हाँ ऐसा ट्रांसफर नहीं, नहीं आ रहा है मामला, ऐसा ट्रांसफर में मामला नहीं जमा, नहीं जमा मनप्रीत साहब, छोड़ दिया उसको। ऐसा ट्रांसफर मामला जमता तब ना, मामला जमा ही नहीं। <clears throat> सिप्ला, अच्छा सिप्ला को आप बाय करना चाह रहे, चलो। <clears throat> लुपिन पे नजर रखिए, आठ सौ अड़तालीस के नीचे सेल दिया था, आठ सौ पैंतालीस छियालीस का लो लगा दिया है भाई लुपिन। लुपिन का ऑर्डर ट्रिगर हो चुका है, ध्यान रखिएगा। अजंता फार्मा और सिप्ला, क्या बात है, आज फार्मा सेक्टर आप लोग पकड़ लिए हैं। चलिए चेक करते हैं। अभी दवाई पे ही भरोसा है नहीं, दवा और दारू दोनों पे भरोसा नहीं। कल, कल देखा मैंने कि न्यूज में दा-, दारू की दुकान खुली तो लोग टूट पड़े एकदम, जैसे लगे संहार कर देंगे सारे लोग। हाँ सिप्ला को बाय लेवल नो, अभी नहीं, अभी बिल्कुल नहीं, छोड़ दीजिए सिप्ला को अभी। अजंता फार्मा बचा है, सिप्ला इग्नोर करिए, अजंता फार्मा चेक करेंगे। अजंता फार्मा को 1400 या 1500 के ऊपर बाय करेंगे अजंता फार्मा। एसबीआई को सेल करना है, मनप्रीत साहब एसबीआई पकड़ लिए, वाह। इसका कैंडल कहाँ भाग गया, आ रहा है, इसका तो हिसाब ही गड़बड़ है। एसबीआई सर, अगर एसबीआई को बहुत ज्यादा हो तो सेल करना है 179 के नीचे, और टारगेट ज्यादा से ज्यादा आपको 2 पॉइंट का मिलेगा 177 या 177.50 का। ग्रासिम पे नजर रखिए, 485 के ऊपर भी ले सकते हैं, कोई टेंशन नहीं है ग्रासिम। हाँ, सीईएससी मैंने कल एक स्टॉक, आज मैंने सुबह में अपने वेबसाइट पे सीईएससी दिया था, हो गया, तो उसमें टारगेट डन हो गया ना सीएससी का। लुपिन का ऑर्डर ट्रिगर हो गया, हाँ हाँ लुपिन का ऑर्डर ट्रिगर बताया तो आपको मैंने, लुपिन का ऑर्डर ट्रिगर हो गया है। कहाँ गया लुपिन, यहाँ इसका चार्ट देखता हूँ। इंडिगो पे नजर रखिएगा और इप्का पे भी। दम नहीं भर रहा है स्टॉक, हाँ दम नहीं भर रहा है तो क्या, हाँ 913 ऑर्डर ट्रिगर हो गया, ऑर्डर ट्रिगर हो गया, इंडिगो लो लगा दिया 912 का, वाह। 908, 908 के पास पहला टारगेट होगा इंडिगो। चलिए 912 हो गया है, चलिए आने दीजिए इसको, होले होले नीचे आने दीजिए, ठीक है। नौकरी को अवॉइड कर दीजिए, वो वाला इन्फोएज को, उसमें दम नहीं है। <clears throat> चला आजा, लगा झटका लगा, 908 का टारगेट दो। यहाँ पर आप पहले तुम, हम लोग का भी यूएसडी आईएनआर ऑर्डर ट्रिगर नहीं हुआ है, इसलिए एक बार ऑल पोजीशन दिखा देता हूँ भाई। देखिए ऑल पोजीशन खाली है, कोई भी ऑर्डर ट्रिगर नहीं हुआ है, है ना, कोई ऑर्डर ट्रिगर नहीं हुआ इसलिए खाली है, पेंडिंग पड़ा हुआ है ऑर्डर, 6 लॉट और 3 लॉट का ऑर्डर पेंडिंग पड़ा हुआ है।
क्या कह रहे हैं, मैं इसके कारण बहुत परेशान हूँ गुरुजी, FYERS एग्जीक्यूट नहीं किया, इंडिगो नहीं किया तो सर क्या बताऊं आपको, मैं उसको सही से डाला नहीं ब्रैकेट ऑर्डर, इस वजह से। ये 908 का पहला टारगेट होगा, फिर 900 का टारगेट होगा इसका इंडिगो का। पहला टारगेट के पास क्वांटिटी जरूर बुक करिए या स्टॉप लॉस टेल करिए। देखिए ये बाउंस करने की कोशिश कर रहा है, इंपॉर्टेंट लेवल है इसका, बाउंस करने की कोशिश ये कर रहा है, नजर रखिएगा। जो लोग डर रहे हैं स्टॉप लॉस को कॉस्ट टू कॉस्ट लाके रख लीजिए, ठीक है। बीओ लगा के रखा है ग्रासिम में, ओके, ग्रासिम में ब्रैकेट ऑर्डर लगा के रखा है। ग्रासिम 385 के ऊपर, सॉरी कितना के ऊपर था ग्रासिम, बताया था ना, 485 के ऊपर ना, 485 के ऊपर। छोड़ दिए, कैंसिल कर लीजिए, नहीं जा रहा है छोड़ दीजिए, क्या दिक्कत है, छोड़ दीजिए, है ना। देखिए ये बाउंस कर सकता है, कॉस्ट टू कॉस्ट लाके रख सकते हैं इसको, अगर प्रॉफिट बुक नहीं किया है तो। 910 का लो लगाया है इसने, 910 रुपया 5 पैसे का। चलिए वेट कर सकते हैं फिलहाल। आईसीआईसीआई बैंक का पहला टारगेट 339 था, तीन, 342 के नीचे सेल तो बोला ही था, तो उम्मीद करता हूँ वहां तक आ जाना चाहिए इसको। 340.70 हो गया है, 340, 300, हाँ लीजिए 340.55 का लो लगाया, ठीक है, 340.60, 339 का टारगेट होगा।
लुपिन में अभी भी बना हुआ। अच्छा, आपके जज्बे को सलाम है सर। किधर गया लुपिन? ठीक है सर, लुपिन में अभी भी बने हुए हैं, ठीक है सर, कोई बात नहीं, बने रहिए, गड़बड़ तो नहीं है, लेकिन स्टॉप लॉस मेंटेन रखिएगा। जो स्टॉप लॉस है थोड़ा सा दिक्कत है स्टॉप लॉस में, लेकिन बने रहिए, अभी तो आपके साइड में है। और इंडिगो का एसएल इक्कीस का एसएल है ना प्रमोद साहब, इक्कीस का, लेकिन अगर नौ सौ दस के नीचे अगर इंडिगो निकलता ना तो एसएल सोलह सत्रह पे लेके आ जाइएगा। नौ सौ दस के नीचे अगर इंडिगो निकलता है तो स्टॉप लॉस नौ सौ पंद्रह पे लेके आ जाइएगा, ठीक है ना, नौ सौ पंद्रह नौ सौ सोलह। आज हमें लगता है यूएसडी आईएनआर में नो ये नो ट्रिगर वाला जाएगा क्या? क्या लगता है यूएसडी आईएनआर में आज नो ट्रिगर वाला जाएगा ना, क्योंकि अभी तक ट्रिगर तो हुआ नहीं है, तो नहीं ट्रिगर हुआ तो कोई बात नहीं, नो प्रॉफिट नो लॉस में रहेंगे, है कि नहीं? नौ सौ आठ का लो लगा दिया, फर्स्ट टारगेट डन इंडिगो में, फर्स्ट टारगेट डन हो गया, बुक कर सकते हैं तो कर लीजिए, इसके नीचे जाएगा तो नौ सौ के लेवल। अरे <laughs> मनप्रीत जी लग रहे कॉस्ट टू कॉस्ट ले आए थे ना आप स्टॉप लॉस का, हाँ इसीलिए कटा, कोई बात। इंडसइंड बैंक भी फर्स्ट टारगेट की तरफ है भाई, फर्स्ट टारगेट डन भी हो गया इंडसइंड बैंक, लीजिए एंजॉय करिए आप लोग प्रॉफिट भाई, एंजॉय करिए। अब इतना इतना स्टॉक्स देता हूँ, टेलीग्राम पे भी देता हूँ, इसमें भी देता हूँ, अब कितना चाहिए सर? अभी तक लुपिन से बुक नहीं किया, एट फोर्टी थ्री का लो लगा दिया, कोई बात नहीं, बुक कर सकते हैं। अगर फिर से एक बार मारे बाउंस तो बुक कर सकते हैं। आज हम लोग यूएसडीएनआर में लगता है नो ट्रिगर में चले जाएंगे। आईसीआईसीआई बैंक का प्रॉफिट बुक नहीं किया है, बुक कर लीजिए, फर्स्ट टारगेट डन हो गया आईसीआईसीआई बैंक का। हाँ, टेक महिंद्रा में लेवल जो बताया था वो लेवल कितना का बताया था, दस या ग्यारह के ऊपर बोला था ना, कितने के ऊपर बोला था बाय करने? ग्यारह के ऊपर बोला था, गया तो नहीं है अभी दस के ऊपर, ऑर्डर ट्रिगर हो चुका है।
अगर ऑर्डर ठीक क्या है, cancel USD order and place new order, हाँ कर लीजिए सर, प्लेस न्यू ऑर्डर कर सकते हैं, लेकिन वही लेवल वही है, सेल साइड का ही होगा और वही प्राइस पे। आपने गलत जगह ऑर्डर लगा लिया था ना अनीश साहब, मेरा तो अभी भी ऑर्डर वहीं पे बना हुआ, मैं तो उसी जगह पे बना हुआ हूँ। यूएसडी आईएनआर पचहत्तर पॉइंट सत्तर पचास के पास है ना, मैं तो वहीं पे बना हुआ हूँ। हाँ तो ये दो पॉइंट सर, तो स्टॉप लॉस फिर तो आपका ले लेगा, ये स्टॉप लॉस तो ले लेगा, 507 का स्टॉप लॉस होगा, 506 भी रख सकते हैं, 506 का स्टॉप लॉस मेंटेन करिए। अजंता फार्मा भी कैंसिल करना होगा, नहीं जा रहा ना प्रदीप साहब, छोड़ दीजिए, नहीं जा रहा है तो कैंसिल कर लीजिए, क्या टेंशन है। जिसमें वेट करा रहा है मान लेते हैं, उसमें अगर भरोसा है तो बने रहिए, नहीं क्योंकि अगर ऑर्डर ट्रिगर नहीं किया तो आप वैसे भी नो प्रॉफिट नो लॉस में है ना, अगर ट्रिगर नहीं किया तो वैसे भी नो प्रॉफिट नो लॉस में। 44 के नीचे सेल किया टीसीएस, ओके सर, 44 के नीचे सेल किया तो 44 आया कहाँ है सर? मुझे ये अभी तक नहीं समझ में आ रहा कैसे आप लोगों ने कर दिया, मुझे बिल्कुल आइडिया नहीं लग रहा है। 44 के नीचे कब आया है मनप्रीत साहब? करना है सेल क्या अभी? अच्छा पूछ, पूछ रहे हैं, हाँ नहीं, 1940 के नीचे करिएगा, 40 के नीचे, या हाँ 40 के नीचे, 41 के नीचे, उसके पहले नहीं, ठीक है। नमस्कार दोस्तों, समय हो रहा है दस बज के उनतीस मिनट तीस सेकेंड। मैं जल्दी से एक अपडेट कर दूं आप लोगों को, फिर मुझे ये रूम को छोड़ना पड़ेगा क्योंकि बेटी का क्लास होता है ऑनलाइन। तो यहाँ पे आप देखिए क्या है कि अभी यूएसडी आईएनआर में ऑर्डर ट्रिगर नहीं हुआ है, तो मैं आपको ये अपडेट कर दे रहा हूँ कि अभी तक ट्रिगर नहीं हो पाया। समय साढ़े दस बज रहे हैं। जब भी ऑर्डर ट्रिगर होगा, ये हो सकता है मैं उस वक्त आपको अपडेट नहीं कर पाऊँ, लेकिन जब भी ऑर्डर ट्रिगर होगा उसके बाद मैं आपको दिखा दूंगा, या तो स्टॉप लॉस कटेगा या हमारा टारगेट आएगा, यही हो सकता है। तो अभी हमारा ऑर्डर ट्रिगर हुआ नहीं है यूएसडी आईएनआर में, अभी भी मैं, अ, पेंडिंग ऑर्डर लेके बैठा हुआ हूँ। तो जो भी होगा मैं आपको अपडेट कर दूंगा दोस्तों। अभी के लिए रिकॉर्डिंग पॉज करता हूँ।
दोस्तों एक अपडेशन जल्दी से मैं आप लोगों को फिर एक अपडेट कर दूं। दस बज के बत्तीस मिनट छः सेकेंड हो रहे हैं। देखिए ऑर्डर ट्रिगर अभी हुआ है, है ना। बाईस रुपये का प्रॉफिट भी चल रहा है। नौ लॉट को बाय किया, छः और तीन लॉट को तो मैंने बाय कर लिया है। टोटल नौ लॉट को ओवरऑल जो पोजीशन है नौ लॉट का वो आपको बाईस रुपये का प्रॉफिट में दिख रहा है। अब एक टारगेट की अगर मैं अपेक्षा करूं तो पचहत्तर रुपये पचास पैसे के आसपास का एक टारगेट मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूं। पहला पचहत्तर रुपये पचास पैसे के, एक मिनट, पचहत्तर रुपये पचपन पैसे के पास में, यहाँ के आसपास में मैं एक टारगेट का वेट करूंगा। एक टारगेट ये होगा पचहत्तर पचपन का। और अगर दूसरा टारगेट की बात करें, देखिए सड़सठ का प्रॉफिट हो गया। दूसरा टारगेट तो पचहत्तर छियालीस के आसपास का, एक सौ बारह का भी प्रॉफिट हो गया, एक सौ सत्तावन हो गया, हाँ पचहत्तर छियालीस का, पचहत्तर चौवालीस छियालीस। तो मैं जो नौ छः लॉट में पहले पचहत्तर इसके पास रख दूंगा और तीन रखा उधर, चलो मॉडिफाई हो जाओ, हाँ चलो, हाँ, और फिर तीन लॉट मैंने उधर कर दिया। देखिए ये छः लॉट टोटल उधर चले गए। छः लॉट का प्रॉफिट मैंने वहां पे रख दिया ले जाके टारगेट। अगर आता है तो मेरा ये टारगेट डन हो जाएगा। और उसके बाद दूसरा टारगेट जो है पचहत्तर छियालीस के आसपास का हो सकता है। क्या हो गया, लिया अभी मॉडिफाई नहीं लिया, लेगा, ले लेगा, कोई बात नहीं, देख लेते हैं जल्दी से। चलो चलो, हाँ हो गया। और ये फाइनल टारगेट तीन लॉट का यहाँ के आसपास में होगा। चल अब यहाँ मैं वेट करूंगा क्या मेरा प्रॉफिट आता है क्या लॉस आता है। अभी कॉस्ट टू कॉस्ट में हूँ, देखते हैं रिजल्ट क्या आता है इसका। दोस्तों अब रिकॉर्डिंग पॉज करता हूँ। नमस्कार दोस्तों, समय देख लीजिए एक बज के चौदह मिनट सात सेकेंड। स्टॉप लॉस हिट हो चुका है हमारा, नौ सौ बाईस रुपये पचास पैसे का लॉस हो गया है। तो चलिए आज का एक्सेल सीट मेंटेन कर लेते हैं। नौ लॉट को पचहत्तर रुपया अस्सी पचहत्तर पर हमारा स्टॉप लॉस कटा है तो उसको मेंटेन कर लेते हैं पचहत्तर रुपया अस्सी पचहत्तर, और ख़रीदा बेचा था पचहत्तर रुपया सत्तर पचास पर। तो चलिए यहाँ पे आज पाँच तारीख हो जाएगा, इसको मैं मेंटेन कर लेता हूँ। और ये हो गया, इधर U S D I N R होगा, चलिए लगाता हूँ। और इसको क्या किया है, सेल किया है, पहले मैं लगा लूँ। U S D I N R click हो गया, सेल, चलिए सेल, अरे यार सेल होगा, सेल पर हाँ पचहत्तर रुपया अस्सी अस्सी सत्तर अस्सी पचास पे ना, पचहत्तर रुपया अस्सी पचास पे हमारी सत्तर पचास पे एंट्री हुआ था, हाँ पचहत्तर रुपया सत्तर पचास पे, और पचहत्तर रुपया अस्सी पचास पचहत्तर पे एग्जिट होगा। तो मैं यहाँ लिख देता हूँ अस्सी पचहत्तर, और देखिए नौ लॉट लिया, यानी कि यहाँ इधर नौ हज़ार लिखूंगा, तो इधर हो गया नौ हज़ार, टोटल जो लॉस हुआ नौ सौ बाईस पचास का लॉस हो गया दोस्तों। तो देखिए हमारा यहाँ नौ सौ बाईस पचास हो गया। तो यहाँ एक दिन प्रॉफिट, दो दिन प्रॉफिट, तीन दिन प्रॉफिट, चार दिन, चौथा दिन ट्रिगर नहीं, पांचवा प्रॉफिट, छठा प्रॉफिट, सातवां दिन जो है लॉस हुआ है। टोटल उनचास परसेंट के प्रॉफिट में हूँ, सात हज़ार चार सौ उनचास का टोटल कैपिटल हो चुका है पाँच हज़ार के कैपिटल से। तो दोस्तों अब मिलता हूँ स्टॉक परफॉर्मेंस के रिव्यू में।